जॉइन्ट एक्षन कमिटी ने सुमवार आठ फेबरुवारी को एक महत्वपुन्न बैठक बिलाए गए जिसमें समाज के हित की महत्वपुन्न मुद्धे पर चर्चा की गए महरत सरकार के नए बचट पे जो ट्रांस्पोर्ट वर ट्रक इंडर्स्ट्रिस के संदर में नेने लिया गया है वह पुनरूप से एक तरफानी ने है जो एक प्रकास से नए फ्रश्टाशार को जन्द दे सकता है जैसा कि किसी गाड़ी का रास्ते में एबे बिल समय के अभाव से खत्म हो गया है जो कि ड्राइवर को मालूम नहीं होता अगर उस समय गाड़ी पकड़ी जाती है तो उसमें उसकी माल की अनुसार सौगुना ज्यादा का जुर्माना लगाया जाता है लेकिन अगर किसी भी हाइवी पर या परिवहन चेक पोस्ट आईटियों की मात्यम से गाड़ी को अवितरू से वसोली लेने के कई घंटे तक रोका जाता है जिससे गाड़ी का काफी समय का नुकसान होता है जिसकी जवाबतारी उन प्रशासनेक अधिकार्यों की होती है लेकिन आज तक सरकार न पनारिफाले ट्रांस्पोर्टर वर ट्रक चालक मालिक का रोजगार बचार है जो सदा सर्वदार राष्ट के हीत में सेवा करते रहें ऐसी मांग जॉइंट एक्षन कमिटी ने की जिस तरह से परिवहन विपाग में सभी आर्टियों चेक पोस्ट पर एवं सभी हाइवे ड काम जाली है जो केंडर सरकार वर राज्य सरकार को अच्छी तरह से मालूम है जो कि यही अधिकारी बताते हैं कि यह सब कुछ उपर से आदिश दया गया है कुछ दिन पहले ही केंडरियों परिवहन मंत्री ने खुद बोले थे कि आर्टियों चंबल के डाकों से भी जादा होनी चाहिए सरकारून को वह पहुचा है तब ही परिवाहन माफिया को खत्म करना संपो है नहीं तो आए दिन किसान के तरह सबी जगों पर धर्ना प्रदशन आंदुलन होने की संपो ना बढ़ सकती है इस बैठक के दरान जॉइंट अक्शन कमिटी संस्तापक अध्यक्ष्य प्रलाद अगरवाल भाई चारा राजमार्ग परिवहन सिवा संस्तापक अध्यक्ष्य नरिंडर मिश्रा शिवाजी वहन सालक संस्तापक अध्यक्ष्य दिनिश अगरवाल निहा अगरवाल तेल की रिपूर्ट